जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का टेन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर वन। इसमें पहला क्वेश्चन है, वर्तुल के कितने स्पर्शक हो सकते हैं? ठीक है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि स्पर्शक क्या है। स्पर्शक देखिए क्या होता है, जैसे ये वर्तुल को टच करती हुई रेखा, जैसे ये रेखा है, ओके, ये बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, मेरी सीधी नहीं हुई है। जैसे वर्तुल को टच करती हुई जो भी रेखा है तो ये हमारा स्पर्शक है, ठीक है। इसी तरह से जैसे मैं यहाँ से डाल सकती हूँ, ये स्पर्श कर दिया है, इसको हम टेढ़ा भी डाल सकते हैं, बट ये वर्तुल को टच करती हुई होनी चाहिए, ओके। जैसे हम यहाँ से भी डाल सकते हैं, जैसे हम यहाँ से भी डाल सकते हैं, तो ये हो गए हमारे स्पर्शक। अब उसमें पूछा है वर्तुल के कितने स्पर्शक हो सकते हैं, तो हम कहेंगे कि वर्तुल के असंख्य स्पर्शक हो सकते हैं, क्योंकि जहाँ से भी टच किया रेखा ने, जैसे कि ये देखिए ये टच कर दिया है रेखा को, ठीक है, तो ये स्पर्शक हो गया। इसी तरह से यहाँ से मैं कर दूँ टेढ़ा, बट ये वर्तुल को टच करता हुआ होना चाहिए, तो ये हमारा हो जाता है स्पर्शक। तो हम कह सकते हैं कि वर्तुल के असंख्य स्पर्शक हो सकते हैं। वर्तुल एक चौकस बिंदु यानी कि केंद्र, ये हमारा केंद्र है, ठीक है। केंद्र से अंतर त्रिज्या, अचल अंतर पर त्रिज्या, अचल मतलब कि एक फिक्स अंतर होता है, कभी वर्तुल तीन इंच का होता है, कभी चार इंच का, तो अंतर पर त्रिज्या पर आवेले बिंदु समूह है। वर्तुल को दरेक बिंदु में वर्तुल एक स्पर्शक है, जैसे कि ये हमारा, यहाँ से हम ये त्रिज्या डाल दें, ठीक है, तो इस त्रिज्या का नाम डाल देते हैं ए बी। अब ए बी पर जो लाइन टच कर रही है यहाँ पर ये एक स्पर्शक है और ये हमेशा नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी, ओके। जैसे यहाँ से हम डाल देते हैं, ये स्पर्शक से ये त्रिज्या आ गई, तो यहाँ पर ये नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी। जैसे ये स्पर्शक है और इससे यहाँ से हमने ये लाइन डाल दी, ये त्रिज्या है, ठीक है, इसका नाम डाल देते हैं ए ओ, तो यहाँ पर ये नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी, यानी कि स्पर्शक से जो हम त्रिज्या डालेंगे केंद्र से, वो हमेशा नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी और उसे हम कहेंगे लंब, ओके। तो ये हो गई हमारी स्पर्शक की नॉलेज। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला है खाली जगह पूरी करो, यानी कि फिल इन the blanks. स्पर्शक वर्तुल के एक और एक बिंदु में छेदता है। देखो ये हमारा जैसे स्पर्शक है, ठीक है, ये हमने स्पर्शक डाला। अब इसमें पहली जो लाइन है उसमें कह रहा है कि स्पर्शक वर्तुल को एक बिंदु में छेदता है, यानी कि ये एक ही बिंदु में छेदेगा, दूसरे बिंदु नहीं हो सकते। वर्तुल के दो बिंदु में छेदती रेखा को छेदिका कहते हैं। ये वर्तुल के दो बिंदु हैं, जैसे हमने ये एक डाल दिया और एक ये डाल दिया, ठीक है। इन दोनों बिंदु को छेदने वाली रेखा को हम कहते हैं छेदिका। जैसे यहाँ एक बिंदु डाल सकते हैं, यहाँ एक बिंदु डाल सकते हैं, ठीक है। अब इन दोनों बिंदु को टच करते हुए जो रेखा जा रही है उसे हम कहते हैं छेदिका। ओके, तीसरा है वर्तुल की छेदिका के समांतर हो ऐसे वधु में वधु दो समांतर स्पर्शक हो सकते हैं, यानी कि वर्तुल की छेदिका के समांतर। तो ये छेदिका है, यहाँ पे हम दूसरी छेदिका डाल लेते हैं, ठीक है, ये दूसरी छेदिका हो गई। तो कह रहा है कि वर्तुल की छेदिका समांतर हो ऐसे दो, ज़्यादा में ज़्यादा दो समांतर स्पर्शक हो सकते हैं, यानी कि ये दोनों, मान लीजिए इसको नाम डाल देते हैं ए, इसको नाम डाल देते हैं बी सी डी, तो ए बी समांतर हो जाएगा सी डी के। वर्तुल और स्पर्शक के सामान्य बिंदु को स्पर्श बिंदु कहते हैं। वर्तुल और स्पर्शक, अब वर, ये वर्तुल है और ये इसका स्पर्शक है, तो इसके सामान्य बिंदु को, जो यहाँ बिंदु है, इसको हम कहते हैं स्पर्श बिंदु। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला है कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला, देखो ये त्रिज्या है पाँच सेंटीमीटर, वर्तुल को कोई बिंदु P, आगे ये P है, ठीक है, एक स्पर्शक पी क्यू, तो ये देखो ये स्पर्शक हो गया हमारा पी क्यू, because ये देखो वर्तुल को स्पर्श कर रहा है, ठीक है। केंद्र ओ से पसार होने वाली, ये केंद्र है, क्यू बिंदु में छेदता है, ठीक है। ओ क्यू है बारह, तो पी क्यू, पी क्यू हमें फाइंड करना है। ओके, तो हमने पाइथागोरस प्रमेय कई बार किया है, इसमें भी हमें पाइथागोरस प्रमेय की मदद लेनी होगी। जब त्रिभुज में और जब नब्बे डिग्री का कोण हो, ठीक है, दो हमें बाजुएं दी हों और तीसरी फाइंड करनी है, तो हम लगाते हैं पाइथागोरस प्रमेय। ओके, तो यहाँ पे हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, तो हम लिखेंगे त्रिभुज ओ पी क्यू में कोण P बराबर है नब्बे डिग्री। हमने अभी अभी सीखा कि स्पर्शक से ऊपर जो भी त्रिज्या होगी, स्पर्शक के ऊपर त्रिज्या होगी, वो हमेशा नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे पाइथागोरस। पाइथागोरस क्या होता है? कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। ओके, तो कर्ण क्या है यहाँ पर? ओ क्यू ओ क्यू का वर्ग, लंब क्या है? ओ पी, तो ओ पी का वर्ग, आधार क्या है यहाँ पर? पी क्यू, तो पी क्यू का वर्ग। अब ओ क्यू हमें कितना दिया है? बारह का वर्ग, ओ पी है पाँच, पाँच का वर्ग प्लस पी क्यू हमें फाइंड करना है। ओके, आगे यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं, जगह नहीं है। बारह का वर्ग वन डबल फोर, पाँच का वर्ग पच्चीस प्लस पी क्यू का वर्ग वन डबल फोर, पच्चीस का पक्षांतरण करेंगे तो माइनस पच्चीस, पी क्यू का वर्ग एक सौ चवालीस में से यदि हम पच्चीस को माइनस करते हैं तो हमें मिलता है one one nine P Q का वर्ग। अब जो ये वर्ग है इस तरफ आके ये रूट हो जाएगा पी क्यू। ओके, अब 119 किसी की भी टेबल में नहीं आता है, ना ही वो किसी का वर्ग है, इसीलिए हमारा पी क्यू हो जाएगा रूट में वन वन नाइन। तो जो हमारा ऑप्शन डी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में हमें बोला है एक वर्तुल बनाइए। देखिए ये वर्तुल है, वर्तुल के समतल में दी हुई कोई एक रेखा समांतर हो, ऐसी दो रेखाएं बनाइए। ठीक है, तो जो पैकी एक वर्तुल को स्पर्शक होए और दूसरी वर्तुल की छेदिका हो, यानी कि एक हमें स्पर्शक बनाना है इसमें और एक बनानी है छेदिका। ठीक है, तो यहाँ पे जो रेखा एल है ये रेखा है एम और एन रेखा के समांतर रेखा। ठीक है, ये जो एल है ये हमें जो दी हुई है ये एक रेखा है तथा एम और एन रेखा एल के समांतर, एम और एन के ये समांतर है। देखो बिल्कुल साइज इसका बराबर है। ठीक है, तो रेखा जो एल है वो एम और एन के बिल्कुल समांतर है। हम यहाँ पर लिखेंगे रेखा एल एम और एन के समांतर है। एक बात हुई ये। दूसरी रेखा एम, जो रेखा एम है ये दिए हुए वर्तुल को पी, बिंदु पी में स्पर्शता हुआ एक स्पर्शक है। ठीक है, पी एम यहाँ पर स्पर्शक है, पी एम स्पर्शक है। ठीक है, देखिए ये, ये जो है वर्तुल को टच करते हुए जा रहा है, तो ये हमारा एक स्पर्शक है। उसके बाद रेखा एन जो है यहाँ पे लिख देंगे रेखा एन क्या है यहाँ पर, बिंदु, बिंदु ए और बी में, बिंदु ए और बी में छेदती हुई छेदिका है, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमें दिया गया था एक वर्तुल बनाइए, वर्तुल बनाया। वर्तुल के समतल में दी हुई कोई एक रेखा, वर्तुल के समतल में दी हुई रेखा है एल, रेखा के समांतर हो ऐसी दो रेखाएं बनाइए, यानी कि एल के समांतर हो ऐसी दो रेखाएं हमने बना दी, एक हो गई पी एम और एक हो गई ए एन, ठीक है। जो पैकी एक वर्तुल को स्पर्शक हो उसमें से एक वर्तुल की स्पर्शक होनी चाहिए। तो देखो पी एम यहाँ पे स्पर्शक हो गई और दूसरी वर्तुल की छेदिका हो, तो देखो ये छेदिका हो गई ये भी, because ये वर्तुल के दो बिंदुओं को क्रॉस करती हुई जा रही है, तो ये हो गई हमारी छेदिका। ओके, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।